यहां पर हमारा interest on capital निकल गया था 3600, 5400, 9000 जो की है 6%, अब हमें देखो क्या निकालना है, अक्ष्रा का हमें दे रखा है profit including interest on capital 45,400, ठीक है, question में mention है कि अक्ष्रा का जो profit है, वो दे रखा है profit plus interest on capital 45,400, तो हम क्या करेंगे, इसका profit before interest on capital निकालेंगे, simply मतलब हम क्या करेंगे, यह जो 45,400 है, इसमें से अगर हम interest on capital minus कर दे, तो इसका क्या आजाएगा, खाली profit आजाएगा, right, कौन सा profit, जो divisible profit होता है, जो यहां पर हम लोग देते न, यहां पर होता है net profit, यहां पर आता है interest on capital, उस के बाद हम यहां पर profit को divide करते हैं, जो अक्षा का दे रखा है, वो यह plus यह दे रखा है, तो अब हम क्या करेंगे, इस में से अगर हम ने यह निकाल दिया, तो हमारे पास खाली यह वाला profit आजाएगा, right, तो 45,400 में से हम, 45,400 में से हम 5400 को minus कर देंगे, तो हमारे पास 40,000 जना गया, अक्षा का profit, हमें क्या दे रखा है, profit sharing ratio कुछ नहीं दिया, तो हम 1 is to 1 is to 1 लेंगे, इसका मतलब, जैनेट का 1 by 3 होगा, अक्षा का 1 by 3 होगा, और जो S है, उसका भी 1 by 3 होगा, right, तो अक्षा की 1 third profit जो है, वो 40,000 है, जो अक्षा का 1 third ratio है, उसके लिए उसको 40,000 म हम पूरी firm का profit निकाल सकते हैं, अगर 1 third 40,000 है, तो 1 कितना, simply cross multiplication करेंगे, तो 40,000 into 3 divided by 1, यह आ गया, 1,20,000, किसका profit आया यह, पूरी firm का profit आ गया, 1,20,000, पूरी firm का अगर इतना है, तो हम J, A और S का individually निकाल लेंगे, 1,20,000 into 1 by 3, अक्षा का तो हमें already पता है, 40,000, एसका भी आ जाएगा, 1,20,000 into 1 by 3, तो गया 40,000, 40,000, 40,000, right, हमें बोला है कि तीनों का हमें profit, including interest on capital निकाल ला है, interest on capital हम already हाँ पर find out कर चुके है, 3600, 5400, 9000, तो इसमें add हो जाएगा 3600, plus 5400, plus 9000, और हमारा total profit हो गया, 43,600, 45,400, 49,000, यहाँ पर हमारा यह सम illustration 11, अच्छा, यहाँ पर कुछ बुक्स में illustration 8 था, तो मैंने by mistake 8 लिख दिया, इसको illustration 11 कर देला, यहाँ पर हमारा illustration 11 खतम होता है, तो मारा homework जो है वो यह रहेगा, illustration 8, 9, 10, including जो मैंने वीडियो में आज question समझाये, and exercise 8 and 9.